हेलो बच्चों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो आज आपके लिए फिर से हम लोग लेके आए हैं, आज शुरू कर रहे हैं विज्ञान यानी साइंस के एमबीबीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए 2024 के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। साथियों, इस चैनल पर अभी तक आप लोग नए हैं तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज्यादा से ज्यादा करें, ताकि आपके जितने भी भाई बहन हैं और जो भी अगला बार मैट्रिक का एग्जाम देने जा, जा रहे हैं इस साल यानी 2024 में, वो सभी 80 में 80 ठोक कराएंगे साइंस में। तो ये study_with_ravi का वादा है। सभी क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट लाए गए हैं आज की क्लास में, तो फटाफट से आज की क्लास को शेयर कर दीजिए, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को लाइक करें, नोटिफिकेशन को ऑन कर ले, ताकि आज से जो भी क्लास आपका study_with_ravi चैनल पर आता रहेगा सभी आपको, सभी का नोटिफिकेशन सबसे जल्दी आपको मिलता रहेगा। साथ ही साथ इसका पीडीएफ लेने के लिए सबसे पहले आप लोग सुन लीजिए, इसके study_with_ravi telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में वो लिंक आपको मिल जाएगा। तो आज हम लोग साइंस के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की बात करने वाले हैं और देखते हैं कि कैसा क्वेश्चंस है और जो भी प्रश्न आज के एग्जाम, आज की क्लास में लाया गया है सभी इंपॉर्टेंट है। तो फटाफट से शेयर कर दीजिए और हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं पहला नंबर सवाल से। और सवाल आपके सामने है पहला नंबर, और जवाब फटाफट से आप लोगों को क्या करना है, देना है। सभी क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट माने जाते हैं। कौन एक दहन अभिक्रिया है बताइए। निम्नलिखित में से कौन एक दहन है? जल का उबलना, मोम का पिघलना, पेट्रोल का जलना या इनमें से कोई नहीं। दहन अभिक्रिया की बात की है, आप लोगों को पता होगा साथियों, यहाँ पे दहन अभिक्रिया इनमें से कौन सी है? जल, जल का उबलना एक प्रकार की दहन है या मोम का पिघलना, इसे ऊर्ध्वपातन अभिक्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं? ऊर्ध्व, ऊर्ध्वपातन अभिक्रिया किसको कहते हैं? मोम का पिघलना को। ये क्या होता है? पिघल कर फिर से इसको मोम में क्या होता है, कन्वर्ट हो जाता है। क्या होता है? मोम में कन्वर्ट हो जाता है, इसलिए इसको ऊर्ध्वपातन अभिक्रिया कहते हैं। लेकिन यहाँ पे दहन अभिक्रिया कौन है? तो पेट्रोल का जलना। पेट्रोल क्या होता है, एक बार अगर जल गया तो दोबारा वो फिर से पेट्रोल नहीं बन सकता, इसलिए उसको क्या कहते हैं, दहन अभिक्रिया कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा इस प्रश्न के लिए राइट ऑप्शन होगा। क्या होगा साथियों? ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी एकदम बिल्कुल राइट है। सभी का जवाब ऑप्शन नंबर सी आ रहा है, जो कि यहाँ पे बिल्कुल राइट जा रहा है। अगला नंबर सवाल को हम लोग बढ़ते हैं, दूसरा नंबर सवाल देखते हैं कि कैसा है। कहता है सिल्वर क्लोराइड का रंग क्या है? सिल्वर क्लोराइड का रंग बताइए। जी हाँ, सिल्वर, सिल्वर क्लोराइड का रंग पूछा है। श्वेत होता है यानी व्हाइट, उजला होता है, पीला होता है, हरा होता है या काला होता है। सिल्वर क्लोराइड का रंग पूछा है। एमबीबीआई सवाल है आपके एग्जाम के लिए और निश्चित रूप से 2024 में ऐसे सवाल पूछे जा सकते हैं। तो लगातार आप लोग study_with_ravi के साथ जुड़े रहे, जितने भी क्वेश्चंस आ रहा है शुरू से लेकर लास्ट तक आप लोग जरूर देखें। साथ ही साथ एक आवश्यक सूचना साथियों, जो भी ट्वेल्थ के छात्र है, आपके भाई बहन जो भी है उनको जरूर बताएं। सभी रोज का क्लास ट्वेल्थ का आपके इसी चैनल पर आ रहा है और कुछ दिन बाद अलग अलग चैनल यहाँ पे बना दिया जाएगा टेंथ और ट्वेल्थ का, लेकिन अभी के लिए सभी यहीं पे प्रोवाइड किया जा रहा है। टेंथ और ट्वेल्थ सभी का क्वेश्चन यहीं पे प्रोवाइड आपको किया जा रहा है इसी चैनल पे।
तो सभी को बता देंगे, सभी ग्रुप में क्लास को शेयर कर दीजिए और सिल्वर क्लोराइड का रंग बता दीजिए। सभी का जवाब आना चाहिए तो सभी का जवाब आ रहा है सिल्वर क्लोराइड श्वेत होता है। सिल्वर सिंपल याद रखिएगा अगर सिल्वर तो सिल्वर कैसा होता है साथियों? व्हाइट होता है। कैसा होता है? व्हाइट होता है। व्हाइट कलर का होता है, लेकिन उसका मेन कलर क्या होता है? सिल्वर कलर होता है। क्या होता है? सिल्वर होता है। लेकिन उसे हम लोग व्हाइट भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पे श्वेत यानी ऑप्शन नंबर क्लोराइड मिला हुआ है, इसलिए ये व्हाइट हो गया। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो होगा इस प्रश्न के लिए ए जो हो जाएगा बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला नंबर सवाल पे चलते हैं। तीसरा नंबर कहता है कि श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया है? श्वसन यानी रिस्पायरेशन, रिस्पायरेशन किस प्रकार की अभिक्रिया है बताइए। रिस्पायरेशन जो होता है श्वसन, वो किस प्रकार की अभिक्रिया है? उपचयन है, संयोजन है, अपचयन है, उष्माशोषी है। श्वसन की बात की है किस प्रकार की अभिक्रिया है, सभी का जवाब आना चाहिए फटाफट से। श्वसन जो है वो किस प्रकार की अभिक्रिया है? उपचयन है, संयोजन है, अपचयन है या उष्माशोषी है? जी हाँ, ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए आ रहा है, सभी का बिल्कुल राइट है। उपचयन है, क्या है एक प्रकार का उपचयन याद रखिएगा। क्या है? उपचयन याद रखिएगा। यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए राइट ऑप्शन हो जाएगा, जो कि सभी का आ रहा है, बिल्कुल राइट ऑप्शन है। श्वसन की बात करता है किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो उपचयन। बात करें इस क्वेश्चन की तो बार बार लगभग पांच से छह बार ये प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है और फिर से हंड्रेड परसेंट दो हजार चौबीस में पूछे जाने की संभावना है। चार नंबर सवाल है और फटाफट से करते हैं। कहता है कि लोहा को जिंक से लेपित करने के क्रिया को क्या कहते हैं? लोहा पर जिंक का लेपित किया जाता है क्योंकि वहां पे बीज से बजा, बीज जो लग जाता है लोहे पर, उसको बचाने के लिए, संक्षारण को कम करने के लिए किस चीज का यूज किया जाता है? तो जेडएन का। जेडएन को हम लोग क्या बोलते हैं? जिंक बोलते हैं। फेरिक का सूचक क्या होता है ये भी आपको ध्यान रखना है। एफी से हम लोग लोहा को कहते हैं क्या? रासायनिक सूत्र एफी होता है। यहाँ पे इसका परमाणु संख्या 26 होता है, ये भी याद रखिएगा। जिंक का बात करेगा, जिंक का थर्टी यानी तीस होता है, ये ध्यान रखिएगा। सभी प्रश्न जितने भी बन सकते हैं इस क्वेश्चन के माध्यम से सभी बताने का प्रयास मैं यहाँ पे कर रहा हूं। तो बताइए कि जिंक का लेप क्यों चढ़ाया जाता है, संक्षारण, संक्षारण के लिए या गोलवीकरण के लिए, पानी चढ़ाना के लिए या विद्युत अपघटन के लिए? तो लोहा को जिंक से लेपित किया जाता है ताकि गोलवीकरण उसका हो सके। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी जो होगा इस प्रश्न के लिए राइट होगा। संक्षारण को रोकने के लिए किया जाता है, न कि संक्षारण के लिए किया जाता है। इसको क्या होगा आगे अगर आता है रोकने के लिए, क्या रहता है आगे? संक्षारण रोकने के लिए, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए राइट होता है। लेकिन यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे बिल्कुल राइट होगा, याद रखिएगा। क्लियर है? ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट है। पांच नंबर सवाल, सिल्वर क्लोराइड यानी एजीसीएल का रंग क्या है? फिर से वही क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ पे क्या आपको डिफिकल्ट लग रहा है या क्या चेंज किया गया है ये बताइए। तो यहाँ पे सिंपल सा है, वहां भी सिल्वर क्लोराइड था और यहाँ पे यहाँ पे एक रासायनिक सूत्र दे दिया है जो कि इसका याद रखिएगा। एजीसीएल जो होता है सिल्वर क्लोराइड होता है। क्या होता है? एजीसीएल, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे श्वेत जो होगा वो बिल्कुल राइट हो जाएगा। क्या होगा? श्वेत, यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल राइट हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। एमबीबीआई प्रश्न माना जाता है, इसलिए बार बार प्रश्न आपके इस पीडीएफ में इंक्लूड किया गया है। तो ध्यान रखिएगा, सभी प्रश्न आज की क्लास में इंपॉर्टेंट है और टेंथ वालों के लिए, मैट्रिक वालों के लिए एकदम रामबाण साबित होने वाला है ऐसे प्रश्न। तो बिल्कुल भी मत घबराइए अपने एग्जाम से, और एक महीना मात्र आपके बचे हुए हैं और study_with_ravi के साथ जुड़ जाइए आज से ही, और सारे क्वेश्चंस का सोल्यूशन मैं आपको करा दूंगा और एक भी प्रश्न आपके एग्जाम में नहीं छूटेंगे। तो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, NO2। नाइट्रोजन डाइऑक्साइड को क्या बोलते हैं, NO2 के धुएं का रंग का होता है, धुएं का रंग होता है कैसा होता है, NO2 का जो धुआं होता है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड का, याद रखिएगा नाइट्रोजन ऑक्साइड इसे बोलते हैं, याद रखिएगा। अगर NO2 लग जाए तो ये डाई हो गया, क्या होगा, डाई हो गया। तो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के धुएं का रंग कैसा होता है, तो भूरा होता है। भूरा कलर का धुआं का क्या होता है, कलर होता है। तो ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा, याद रखिएगा। नाइट्रोजन डाइऑक्साइड NO2 के धुएं का रंग कैसा होता है, तो भूरा होता है। कैसा होता है, भूरा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल राइट है। माइंड में अपने खोपड़ी में डाल लीजिए, एक भी प्रश्न नहीं छूटना चाहिए, सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन समीकरण असंतुलित है? असंतुलित पूछा गया है कि कौन सा ऐसा समीकरण है जो असंतुलित है। यहाँ पे बात करें फेरिक क्लोराइड की, तो FeCl3 बिल्कुल यहाँ पे क्या है, राइट है, ये ऑप्शन ये संतुलित है। सॉरी असंतुलित पूछा गया है तो यहाँ पे असंतुलित को खोजना है, तो ये तो क्या है यहाँ पे असंतुलित है, क्योंकि यहाँ पे अभी और लगेगा टू इधर आता, क्या होता टू इधर आता, टू FeCl होता, लेकिन ये असंतुलित है। यहाँ पे क्या है NH4NO2, तो ये बिल्कुल राइट है, एन टू इधर है, एन, एन के पास टू है, बिल्कुल राइट है, और ये टू एच टू है, ये बिल्कुल राइट है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी जो होगा वो बिल्कुल राइट है। तो संतुलित से और असंतुलित से एक प्रश्न आपके एग्जाम में बनते हैं, तो एक प्रश्न यहाँ से आप लोग क्लियर करके जाइएगा, निश्चित रूप से पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। आठ नंबर कहता है कि भोजन में, सॉरी शरीर में भो, भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सही है कि शरीर में भोजन का पचना जो होता है किस प्रकार की अभिक्रिया है। एमबीबीआई प्रश्न आपके एग्जाम के लिए है, याद रखिएगा। क्या कीजिए, याद रखे, ऐसे प्रश्न को हमेशा पूछे जाने की संभावना हंड्रेड परसेंट बनती है। तो हमारे शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है, अवकरण है, ऑक्सीकरण है, उदासीनीकरण है, या इनमें से कोई नहीं। तो याद रखिएगा भोजन का पचना ऑक्सीकरण कहलाता है। क्या होता है, ऑक्सीजन का जरूरत होता है हमारे शरीर में भोजन को पचाने के लिए। तो हंड्रेड परसेंट ये प्रश्न पूछा जाएगा, आप इसे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और अपने गैलरी में सेव करके रख सकते हैं, क्योंकि हमेशा ये सवाल पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में। तो ऑक्सीकरण वो प्रक्रिया है जिसके द्वारा हमारे शरीर में भोजन का क्या होता है, पाचन होता है। क्या होता है, पाचन होता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा बिल्कुल राइट होगा। पीडीएफ लेने के लिए मैं बार बार बोल रहा हूं, telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, सभी पीडीएफ वहां पे प्रोवाइड किया जाएगा। साथ ही साथ वायरल क्वेश्चंस जो भी आएंगे सभी आपको वहां पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा, किसी को प्राइवेट नहीं भेजा जाएगा, ये याद रखिएगा। नौ नंबर सवाल का जवाब बताइए, कहता है चांदी के संक्षारण के फलस्वरूप उस पर किस रंग का परत चढ़ाती हैं।
चांदी का संक्षरण के फलस्वरूप उस पर जो परत चढ़ाया जाता है वो काली रंग का होता है। क्या होता है? ब्लैक होता है। क्या होता है? ब्लैक होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी जो होगा इस प्रश्न का राइट ऑप्शन होगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल राइट होगा। दस नंबर का जवाब बताइए, कहता है कि चिप्स की थैली सबसे ज्यादा बार आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले सवाल है। क्या है? सबसे ज्यादा बार। तो इसे आप लोग क्या दे सकते हैं? फाइव स्टार दे सकते हैं। क्या दे सकते हैं? फाइव स्टार सबसे ज्यादा बार पूछा गया है और फिर से 2024 में आपसे पूछा जाएगा ये प्रश्न, याद रखिएगा। 2024 में निश्चित रूप से पूछा जाएगा क्योंकि एमबीवीआई क्वेश्चन है और चिप्स की थैली से हमेशा सवाल बनते हैं। तो चिप्स की थैली में चिप्स को उपचयन से बनाने के लिए कौन सी गैस भरी जाती है? बचाने के लिए होगा यहाँ पे। क्या होगा? बचाने के, मैं नीचे लिख देता हूँ, क्या होगा? बचाने के लिए। स्क्रीन पर थोड़ा लिखने में कठिनाई होती है, याद रखिएगा। तो ये क्या होगा? बचाने के लिए होगा। यहाँ पे क्या होगा? बचाने के लिए कौन सी गैस भरी जाती है? यानी चिप्स जो आप खाते हैं पांच रुपया वाला किन के, तो पैकेट में आपको हवा फुल मिलता है, चिप्स कम और हवा ज्यादा रहता है। तो चिप्स को बचाने के लिए वो हवा पैक रहता है जो नाइट्रोजन का हवा रहता है। क्या होता है? नाइट्रोजन। तो नाइट्रोजन जो होता है वो कच्चे पक, पक्की पदार्थ को क्या होता है? सड़ने गलने से बचाता है, याद रखिएगा। नाइट्रोजन का हवा उसमें फिलअप किया जाता है। तो साथियों ऐसे प्रश्न को आप लोग अपने दिमाग में डाल ले और ये सवाल हमेशा आपसे पूछे जाते हैं। नाइट्रोजन जो होता है वो चिप्स के उपचयन से बचाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। क्लियर। अगला नंबर सवाल पर चलते हैं। ग्यारह नंबर कहता है कि लौह चूर्ण पर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के डालने से क्या होता है? लौह चूर्ण पर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के डालने से क्या होता है? तो हाइड्रोजन गैस एवं आयरन क्लोराइड बनता है। क्या होता है? हाइड्रोजन गैस बनता है और आयरन क्लोराइड का क्या होता है? वहां पे निर्माण होता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे इस प्रश्न के लिए राइट ऑप्शन है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी। बारह नंबर सवाल है कि निम्नलिखित समीकरण H two plus C L two two H C L एक अपघटन अभिक्रिया है, क्या इसमें अपघटन हुआ है या एक संयोजन अभिक्रिया है? तो ये सिंपल सी है, यहाँ पे सिर्फ संयोजन हुआ है H2 और Cl2 का। तो क्या बना है? 2 तो इधर चला जाएगा बिल्कुल, 2 H इस साइड आ जाता है और Cl जुड़ गया। तो इसमें ना अपघटन बिल्कुल नहीं हुआ, द्विविस्थापन भी नहीं हुआ और विस्थापन भी नहीं हुआ। क्या यहाँ से Cl निकल के यहाँ पे बाहर आया है, प्लस में गया है, नहीं गया, तो ना यहाँ पे विस्थापन ना द्विविस्थापन हुआ ना अपघटन, यानी किसी चीज की कमी हुई। तो हुआ क्या? सिर्फ एक संयोजन हुआ, आपस में जुड़ा। क्या हुआ? आपस में जुड़ गया। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे इस प्रश्न के लिए राइट ऑप्शन है। तेरह नंबर सवाल कहता है कि C U O plus H two, C U plus H two O. देखिए यहाँ पे ऑक्सीजन जो है वो हाइड्रोजन ने घींच लिया, ऑक्सीजन को अपने पास बुला लिया वो आप, और ये बना क्या लिया? वाटर बना लिया। क्या हुआ? ये वाटर बना लिया। क्या बनाया? वाटर बना लिया। यहाँ पे कॉपर निकल गया। तो किस प्रकार की अभिक्रिया है ये बताइए। तो ये एक प्रकार की अपचयन है। यहाँ पे ऑक्सीजन को क्या किया? अपचयित कर दिया और यहाँ पे कॉपर को बाहर निकालकर ये आपस में जल बना लिया, तो ये अपचयन अभिक्रिया कहलाता है। तो ये भी रिएक्शन जो है, रिएक्शन ये जो रिएक्शन है हमेशा पूछा जाता है, याद रखिएगा, अपने माइंड में सेट रखिए ऐसे रिएक्शन को। चौदह नंबर सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन समीकरण संतुलित है? ध्यान से पढ़ेंगे, असंतुलित और संतुलित दोनों दिया जा सकता है आपके एग्जाम में। तो कौन समीकरण जो है असंतुलित है? तो यहाँ पे जो दिख रहा है आपको Z N plus H two S O four, तो ये क्या है Z N S O four और एच टू हाइड्रोजन गैस यहाँ पे बाहर निकला और जिंक सल्फाइड बन के तैयार हो गया। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट है। हो सकता है तो सेम टू सेम यही प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो बिल्कुल भी एक भी प्रश्न को आप लोग ना छोड़े, लगातार सभी क्वेश्चंस को देखते चले। पंद्रह नंबर है कि समीकरण two U two copper plus oxygen two C U O किस प्रकार की अभिक्रिया है? अपघटन है, ऑक्सीकरण है, उदासीनीकरण है या अवक्षेपण है? तो समीकरण two C U plus O two two C U O किस प्रकार की अभिक्रिया है? एक प्रकार की ऑक्सीकरण अभिक्रिया है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी जो होगा इस प्रश्न के लिए क्या होगा साथियों? राइट ऑप्शन है। अगला नंबर पर चलते हैं, सोलह नंबर पर कहता है दूध से दही बनाना, बनना कैसा परिवर्तन है? दूध से अगर दही बनाना है तो कैसा परिवर्तन है ये बताइए। सभी का जवाब आना चाहिए कि दूध से दही बनना कैसा परिवर्तन है, भौतिक रासायनिक, दोनों भौतिक एवं रासायनिक है, इनमें से कोई नहीं। तो क्या होता है, दूध से दही जब बन जाता है तो दही से फिर दूध नहीं बनाया जा सकता, तो ये रासायनिक अभिक्रिया है। क्या है? रासायनिक है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट है। एक प्रकार की क्या है? रासायनिक अभिक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन सत्रह नंबर सवाल कहता है कि रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को क्या कहते हैं? अगर कोई पदार्थ रासायनिक अभिक्रिया में भाग ले रहा है तो ऐसे पदार्थ को आप लोग क्या बोलेंगे? प्रतिफल बोलेंगे, अभिक्रिया बोलेंगे, अभिकारक बोलेंगे, इनमें से सभी बोलेंगे। तो रासायनिक अभिक्रिया में अगर कोई चीज भाग ले रहा है तो उसे अभिकारक बोलेंगे। क्या बोलेंगे? अभिकारक बोलेंगे। एमबीवीआई सवाल है आपके एग्जाम के लिए, एमवीआई सवाल है, याद रखिएगा। और सबसे ज्यादा बार पूछे जाने वाला सवाल है, क्या है? सबसे ज्यादा बार ये सवाल आपसे एग्जाम में पूछा गया है। अट्ठारह नंबर पर चलता है, कहता है जस्ता तथा तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया के फलस्वरूप निम्न में से कौन सी गैस बनता है? जस्ता और तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के अभिक्रिया के फलस्वरूप निम्न में से कौन सा गैस बनता है? तो यहाँ पे हाइड्रोजन गैस का निर्माण होता है। क्या होता है? H2 gas का निर्माण होता है, याद रखिएगा। अगला नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं, उन्नीस नंबर। थोड़ा हार्ड क्वेश्चंस और सिंपल क्वेश्चंस, मीडियम लेवल का क्वेश्चन, सभी प्रकार के क्वेश्चन शामिल है मेरे प्यारे साथियों। तो सभी स्टूडेंट ध्यान से ऐसे प्रश्न को करेंगे, एक भी प्रश्न नहीं छूटना चाहिए आपके एग्जाम में। क्लियर? तो साग सब्जी को विघटित होकर कंपोस्ट बनाना किस अभिक्रिया का उदाहरण है? फटाफट से आप लोग शेयर कर देंगे जितने भी आपके भाई बहन दोस्त है सभी के पास, ताकि सभी लोग आज का मात्र 50 प्रश्न इस क्लास में और सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आज कर सके सभी स्टूडेंट। तो साग सब्जियों को अपघटित होकर कंपोस्ट बनाना किस अभिक्रिया का उदाहरण है? तो ये उष्माक्षेपी है। क्या करते हैं?
जब आप कचरा को फेंकते हैं तो उसमें से उष्मा तो बाहर निकल आती है, उष्मा क्या होती है, बाहर निकल आती है, लेकिन ये कचरा सड़गल जाता है, अपघटित हो जाता है, तो ये उष्मा क्षेपी है। अगर कोई चीज उष्मा ले रहा है यानी वो वृद्धि होगा, उष्मा को ऑब्जर्व करके अपने आप में वृद्धि करेगा, लेकिन यहाँ पे कंपोस्ट क्या होता है, अपघटित होता है, तो ये उष्मा को बाहर निकाल निकाल देता है और पूरे शरीर को गला देता है। क्लियर है? बीस नंबर सवाल आपकी स्क्रीन के सामने है, जरा इसका जवाब बताएंगे। कहता है F E two O three plus aluminium, L L two O three plus two F E, यहाँ पे आयरन जो है वो बाहर निकल गया, दी गई अभिक्रिया किस प्रकार की है? तो ये विस्थापन अभिक्रिया आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, फेरिक को क्या करता है, विस्थापित करता है, अलग कर रहा है, तो ये विस्थापन अभिक्रिया। यहाँ पे आप लोग अभिक्रिया से देख के बता सकते हैं कि क्या है, क्या वियोजन है? नहीं, बिल्कुल नहीं है। संयोजन भी नहीं है, जुड़ भी नहीं रहा है, विस्थापन नहीं है, द्विस्थापन नहीं है, लेकिन विस्थापन अभिक्रिया है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित अभिक्रिया को अपघटन की अभिक्रिया कौन है? अपघटन की अभिक्रिया इनमें से कौन है? तो two K C L O three, two K C L निकल गया और ऑक्सीजन का तीन अणु बाहर निकल आया। बाईस नंबर क्वेश्चन से निम्नलिखित में से कौन सही है? अभिक्रिया दिया गया है और पूछा गया है कि कौन सी अभिक्रिया इनमें से सही है, तो ऑप्शन नंबर बी को देखेंगे, नाइट्रोजन यहाँ पे दो, कार्बन डाइऑक्साइड थ्री और दस अणु यहाँ पे किसका, जल का निकल गया। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे बिल्कुल राइट है। तो रिएक्शन को आपका संयोजन करना, विस्थापन करना और संतुलित करना आना चाहिए। एक प्रश्न पूछा जाता है इस फंडा से। तो तेईस नंबर सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा उत्पाद लेड नाइट्रेट को गर्म करने पर प्राप्त होता है? कौन सा उत्पाद लेड नाइट्रेट को गर्म करने पर प्राप्त होता है? इसका जवाब बताइए। ऑक्सीजन, NO2, NO2 और N2 या NO2 और O2। तो कौन सा उत्पाद लेड नाइट्रेट को गर्म करने पर प्राप्त होता है? NO2 और N2 को जब गर्म किया जाता है तो लेड नाइट्रेट को गर्म करने पर क्या प्राप्त होता है? Lead nitrate. इसको जब गर्म करते हैं तो लेड नाइट्रेट प्राप्त होता है, याद रखिएगा। चौबीस नंबर क्वेश्चन, नीचे दिए गए अभिक्रिया में कौन सा कथन सही है? ये जो अभिक्रिया दिया गया है इनमें कौन सा ऐसा कथन है जो सही है? ये जो अभिक्रिया है two copper plus oxygen two C U, एक प्रकार का कॉपर का ऑक्सीकरण हो रहा है। क्या हो रहा है? कॉपर का ऑक्सीकरण हो रहा है, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा इस प्रश्न के लिए राइट ऑप्शन है। पच्चीस नंबर है, इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण से बने यौगिक कहलाते हैं। तो इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण से बने यौगिक क्या कहलाते हैं? विद्युत संयोजी यौगिक कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? विद्युत संयोजी यौगिक, यानी ऑप्शन नंबर जो है बी जो है यहाँ पे इस प्रश्न के लिए राइट ऑप्शन है। छब्बीस number, copper oxide plus hydrogen मिलकर कॉपर और H2O किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो ये अपचयन है। पहले भी ये सवाल आ चुका है आपकी स्क्रीन पे, याद रखिएगा। सभी जो भी प्रश्न रिपीट हो रहा है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए उसको रिपीट किया गया है ताकि आप बिल्कुल भूल ना पाए।
ये भी है, ये भी अपचयन है, फिर से रिपीट है। कौन सा एक रेडॉक्स अभिक्रिया है? सी याद रखिएगा, कैल्शियम ऑक्साइड टू एच मिलके सी ए सी एल टू और एच टू यहाँ पे बाहर निकाल रहा है। एक प्रकार का क्या है, ये रेडॉक्स अभिक्रिया है। Option number C is the right answer. 28 number सवाल का जवाब बताएंगे सभी स्टूडेंट। कहता है निम्नलिखित में से कौन एक अपघटन अभिक्रिया का उदाहरण नहीं है? नहीं पे फोकस करेंगे नहीं तो कंफ्यूज हो सकता है। कहता है कि कौन एक अपघटन का उदाहरण नहीं है। ये बात करें बिल्कुल अपघटन का उदाहरण है, ये भी है, लेकिन ये संयोजन का उदाहरण है। क्या है? संयोजन अभिक्रिया का उदाहरण है और भोजन का पचना ऑक्सीकरण का उदाहरण है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी जो होगा इस प्रश्न के लिए राइट ऑप्शन है। उनतीस नंबर सवाल है कि अवक्षेपण अभिक्रिया से किस प्रकार का लवण प्राप्त होता है? कम समय में ज्यादा क्वेश्चंस देने का प्रयास हमारे तरफ से किया जाता है ताकि आपका टाइम वेस्ट बिल्कुल भी ना हो और ज्यादा से ज्यादा मार्क्स अपने एग्जाम में गेन कर सके, ला सके। इसलिए सबसे ज्यादा क्वेश्चंस कम समय में देने का प्रयास मेरे तरफ से किया जाता है। इसलिए फटाफट से आप लोग भी अपने जितने भी भाई बहन दोस्त है सभी के पास क्लास को शेयर कर दे, जितने भी ग्रुप है सभी में क्लास को शेयर करें ताकि सभी स्टूडेंट जुड़ पाए और कम समय में ज्यादा से ज्यादा और एग्जाम में जो आने लायक है वैसे प्रश्न को कर सके। तो अवक्षेपण अभिक्रिया में किस प्रकार का लवण प्राप्त होता है? अविलेय लवण प्राप्त होता है, याद रखिएगा। तीस नंबर सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। कहता है निम्नलिखित अभिक्रियाओं में कौन विस्थापन अभिक्रिया है? तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर सी दिख रहा है Fe copper sulphate oxide Fe CO FeSO four बनता है, कॉपर आगे निकल आया है। तो ये एक प्रकार का क्या हुआ, कॉपर का विस्थापन हुआ। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए जो है बिल्कुल राइट ऑप्शन है। इकतीस नंबर है निम्नलिखित में से कौन द्विविस्थापन अभिक्रिया है? द्विविस्थापन यहाँ पे देखिए एजी यहाँ पे सीएल के साथ जुड़ गया, एक प्रोडक्ट बना और NaNO3 यहाँ पे निकल आया दो प्रोडक्ट में, यानी क्या हुआ, द्विविस्थापन हुआ। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी बिल्कुल राइट है। बत्तीस नंबर कहता है लाल तप्त आयरन पर जलवाष्प प्रभावित करने पर कौन सा यौगिक प्राप्त होता है? लाल तप्त आयरन पर अगर जलवाष्प प्रभावित करने पर कौन सा यौगिक प्राप्त होता है? FeO, Fe2O3 या Fe3O4, FeS। तो लाल तप्त आयरन पर जलवाष्प प्रभावित करने पर कौन सा यौगिक प्राप्त होता है? याद रखिएगा Fe3O4 प्राप्त होता है। क्या होता है? Fe3O4, यहाँ पे क्या होता है, प्राप्त होता है। ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल राइट ऑप्शन है। तैतीस नंबर सवाल, समीकरण असंतुलित है। तो ये समीकरण जो है बिल्कुल असंतुलित है, याद रखिएगा। फटाफट से चलते हैं चौंतीस नंबर पर कहता है ए बी और सी डी मिलकर ए डी और सी बी का निर्माण किया, तो अभिक्रिया का नाम बताइए। तो ये उभय विस्थापन अभिक्रिया है, इसमें से इसमें चला गया और इसमें का इसमें चला, यानी आपस में यहाँ पे क्या हुआ, उभय विस्थापन हो गया। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट हो जाएगा। ऐसे क्वेश्चंस को आप सेकेंडों में सॉल्व करके आगे बढ़ सकते हैं। सिर्फ आप study_with_ravi के साथ जुड़े रहे, जितने भी ट्रिक है, जितने भी हमारे द्वारा बनाया गया कॉन्सेप्ट है, सभी देने का प्रयास आपको किया जाएगा। तो आप लोग लगातार जुड़े रहेंगे और लास्ट तक सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। श्वसन किस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया है? तो आपको पता है उष्मा क्षेपी है, उष्मा को हम लोग बाहर निकालते हैं तो आप क्या करते हैं, श्वास को अंदर लेते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट है। छत्तीस नंबर सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा बूझा हुआ चूना है। जितना बार आप इसे याद रख सकते हैं याद रख ले, जितना बार याद रख सकते हैं, क्योंकि लगभग लगभग ये सवाल पांच से सात बार अभी तक आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, बूझा हुआ चूना का रासायनिक सूत्र। तो याद रखिएगा सी ए ओ एच का होल टू होता है, ये क्या होता है, बूझा हुआ चूना होता है, याद रखिए। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी राइट है। तो बुझा हुआ चूना कहने का मतलब जो पानी में डाला गया चूना है, तो जिसमें पानी रहेगा वही क्या होगा, बुझा हुआ चूना। इसमें देखिए, इसमें देखिए, इसमें तीनों में पानी नहीं है, तो आप ऐसे भी लगा सकते हैं। सी ओ होल टू एच का बिल्कुल राइट ऑप्शन है। सैंतीस नंबर कहता है साग सब्जियों का विघटित होकर एक कंपोस्ट बनाना किस अभिक्रिया का उदाहरण है। अगर साग सब्जी का विघटित होकर कंपोस्ट बनाना किस अभिक्रिया का उदाहरण है, तो ये ऊष्माक्षेपी है, फिर से रिपीट है क्योंकि सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला ये प्रश्न है। अड़तीस नंबर है फेरस सल्फेट क्रिस्टल का रंग होता है। फेरस सल्फेट क्रिस्टल का रंग कैसा होता है, तो ये हरा रंग का होता है। कैसा होता है, हरा रंग। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी जो, बी जो होगा वो बिल्कुल राइट है। फेरस सल्फेट क्रिस्टल का रंग कैसा होता है, तो वो हरा होता है, याद रखिएगा। उनचालीस नंबर सवाल है कि अभिक्रिया कॉपर ऑक्साइड प्लस हाइड्रोजन मिलकर कॉपर का निर्माण किया और जल का अभिक्रिया का बताइए, तो अपचयन है। फिर से पूछा गया सवाल है और लगभग ये चार बार रिपीट हो गया ऐसे क्वेश्चन, तो याद रखिएगा चार बार रिपीट हो गया तो आगे क्या लगा सकते हैं, दो सौ दो लगा सकते हैं, यानी दो हज़ार चौबीस में पूछे जाने की संभावना है, इसलिए प्रश्न रिपीट हो रहा है। अपचयन, अ, कौन अपचायक है, तो ऑक्सीजन जो होता है एक प्रकार का अपचायक का कार्य करता है। क्या करता है, अपचायक का कार्य करता है। ऑप्शन नंबर सी राइट है। इकतालीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ बिना ज्वाला के जलता है? बिना ज्वाला के कौन सा पदार्थ जलता है, तो ये कोयला होता है। क्या होता है, कोयला बिना ज्वाला के जलता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट है। और बयालीस नंबर सवाल है, अम्ल एवं क्षार के बीच अभिक्रिया होने पर लवण और जल बनते हैं, अभिक्रिया कहलाती है, तो ये उदासीनीकरण कहलाती है। क्या कहलाती है, उदासीनीकरण। तैतालीस नंबर, रासायनिक अभिक्रिया को व्यक्त किया जाता है तो समीकरणों के द्वारा उसे हम लोग व्यक्त करते हैं। रासायनिक अभिक्रिया को किसके द्वारा व्यक्त करते हैं, समीकरण के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी जो हो जाएगा बिल्कुल राइट ऑप्शन होगा। चौवालीस नंबर, लाल तप्त लोहा पर जलवाष्प प्रभावित कर निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक बनता है, तो फेरिक ऑक्साइड यानी F E three O four का निर्माण यहाँ पे बनता है। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल राइट है। लाल तप्त लोहा पर जल वाष्प जब प्रभावित किया जाता है, यानी हीट लोहा पर जल, जल का बूंद प्रभावित करेंगे तो ये ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे जो है वो प्रोडक्ट निकल के आ जाएगा।
रासायनिक समीकरण को जलीय विलयन को किस प्रतीक द्वारा दर्शाया जाता है? तो ये इक्विवेलेंट द्वारा दर्शाया जाता है। एक्यू लिखते हैं, क्या लिखते हैं? एक्यू रासायनिक में इसको लिखते हैं। जलीय विलयन को इक्विवेलेंट को शॉर्ट में एक्यू से दर्शाते हैं। तो ऐसे भी प्रश्न बना बन सकता है आपके एग्जाम में। सी बिल्कुल राइट है। छियालीस नंबर सवाल है कि क्लोरोफिल और सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में पौधे वायु से कार्बन डाइऑक्साइड एवं पृथ्वी से जल ग्रहण करके अपना भोजन तैयार करते हैं। इस प्रकार की अभिक्रिया कहलाती है तो प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया कहलाती है। क्या कहलाती है? प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया। सैंतालीस नंबर सवाल, निम्नलिखित में से रेडॉक्स अभिक्रिया कौन सा है? रेडॉक्स अभिक्रिया इनमें से कौन सा है, जवाब बताइए आप लोग, कौन सा है रेडॉक्स अभिक्रिया? तो हाइड्रोजन क्लोराइड मिलकर क्या हुआ, टू एच सी एल का निर्माण किया, एक प्रकार का रेडॉक्स अभिक्रिया है। ये नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी गलत है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी जो है रेडॉक्स अभिक्रिया है। एक सवाल आपके रेडॉक्स अभिक्रिया से पूछे जाते हैं, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी जो होगा इस प्रश्न के लिए राइट ऑप्शन है। अड़तालीस नंबर सवाल है कि समीकरण के बाएं एवं दाएं दोनों ओर प्रत्येक प्रकार के परमाणुओं की संख्या समान है, यह समीकरण क्या कहलाएगा? तो संतुलित कहलाएगा। अगर बाएं और दाएं और दोनों प्रत्येक प्रकार के परमाणुओं की संख्या अगर समान कर दिया जाए तो संतुलित है, अगर समान नहीं है तो असंतुलित है, लेकिन यहाँ पर समान बोला है तो क्या हो जाएगा, संतुलित अभिक्रिया उसे हम लोग बोलेंगे। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। याद रखिएगा ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं, एमबीबीआई प्रश्न माने जाते हैं एग्जाम के लिए, और मैट्रिक एग्जाम में सबसे ज्यादा बार पूछे जाने वाला प्रश्न भी बनता है। सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन ऑक्सीकारक है? तो ऑक्सीजन, ये भी रिपीट है, यानी ये भी एमबीबीआई है। और आज का लास्ट सवाल आपके स्क्रीन के सामने, काली चूना पर जब जल डाला जाता है तब अभिक्रिया होती है, तो ये उष्मा छेपी होती है, यानी उष्मा को बाहर निकालता है। तो मात्र 20 से 25 मिनट में आज हमने आपको 50 प्रश्न को क्लियर किया है। याद रखिएगा यही स्पीड बना रहेगा, जो हम वादा करते हैं वो निभा के रहते हैं। तो आप लोग लगातार study_with_ravi के साथ जुड़े रहें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। सभी प्रकार की क्लास यहाँ पे आपको लगातार दिया, दिया जा रहा है, इलेवेंथ ट्वेल्थ और जितने टेंथ की है सभी क्लास स्टार्ट कर दी गई है। तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों भाई बहन सभी को शेयर कर दे ताकि सभी लोग जुड़ पाए और अपनी 2024 के लिए 90% मार्क्स को क्लियर कर सके। तो आज के लिए इतना ही, फिर से मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में, धुआंधार तरीके से सॉल्यूशन करेंगे। तब तक के लिए इतना ही, जय हिंद, जय भारत एंड जय बिहार। आप लोग पढ़ते रहें, लगातार मेहनत करते रहें, 2024 में निश्चित निश्चित रूप से सफलता मिलेगी।